हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका हमारे स्टडी व्यू Education चैनल में। आज की डिक्टेशन है जो 90 वर्ड पर मिनट की स्पीड पे लिखेंगे। और स्टूडेंट्स, जैसे अपन आज ये डिक्टेशन लिख रहे हैं, जिस तरह का ये मैटर है, मैंने परीक्षा पैटर्न पर ही आधारित ये जो डिक्टेशन बनाई है और इस डिक्टेशन के अंदर जिस तरह के शब्द और जिस तरह का मैटर यूज़ किया गया हुआ है, सेम मैटर है जो इसी पैटर्न पर आधारित अपना Rajasthan high court stenographer junior assistant की जो वैकेंसी होगी उसके अंदर भी आपको इसी तरह का मैटर देखने को मिल। कब से उसके फॉर्म भरने शुरू हो जाएंगे और क्या क्वालिफिकेशन मांगी है, डे उस एज की लिमिट क्या रहेगी, सारी डिटेल है जो हमने एक अलग से वीडियो बना करके अपने चैनल पर अपलोड की है। उसका जो लिंक है वीडियो का आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो डिक्टेशन स्टार्ट होगी तीन सेकंड बाद। रेडी स्टार्ट। वर्तमान मामले के तथ्यों एवं परिस्थितियों संबंधित अधिनियमों के प्रावधानों अनुच्छेद तीन सौ कै, अनुच्छेद इक्कीस और दो सौ पैंसठ के उपबंधों तथा इस न्यायालय द्वारा स्थापित विधि के विचार में यह न्यायालय अभिनिश्चित करती है कि अपीलार्थी गण को उपचार प्रदान करने से इनकार करके उच्च न्यायालय ने एक गलती की है। विराम। केंद्र सरकार द्वारा विधिक कब्जा लिए जाने पर आधारित तीन हजार तीन सौ साठ वर्षों की अवधि से जो एक लंबा समय है जिसमें किसी व्यक्ति को उसके संपत्ति से दूर रखा गया। विराम। प्रत्युत्तरदाता केंद्र निर्देशित किया जाता है कि वह वादग्रस्त भूमि का कब्जा तीन महीने के भीतर अपीलार्थी को सौंप दे। विराम। आगे भी अपीलार्थी को सांपत्तिक मूल्य और पिछले बीस वर्षों के लिए प्रत्येक पाँच वर्ष हेतु पुनः अर्जित वार्षिक मूल्य आधारित नए सिरे से प्रतिकर की मांग करने का अपीलार्थी का विकल्प खुला होगा। विराम। ऐसा दावा इस निर्देश की प्राप्ति की तिथि से चार सप्ताह के भीतर मध्यस्थ के समक्ष प्रस्तुत किया जाएगा। मध्यस्थ निर्देश प्राप्ति की तिथि से छः महीने के भीतर पंचाट की घोषणा करेगा। पैरा। इसमें कोई संदेह नहीं कि भारत और रूस के बीच लंबे समय से मजबूत संबंध रहे हैं और इसे विश्व पटल पर बराबरी और गरिमा पर आधारित ठोस सहभागिता के तौर पर देखा जाता रहा है विराम। लेकिन यह भी सच है कि बीते कुछ सालों में इस मोर्चे पर एक अघोषित शिथिलता आई है विराम। इसकी मुख्य वजह शायद यह है कि अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य में जैसे नए कूटनीतिक समीकरण बन रहे हैं, उससे भारत पूरी तरह निरपेक्ष नहीं रह सकता है, खास तौर पर जब तब किसी सामान्य उथल पुथल से भी भारत के हित प्रभावित हो सकते हों विराम। शीत युद्ध के बाद के दौर में वैश्विक परिप्रेक्ष्य में बेशक शांति और सहयोग का नारा मजबूत हुआ है, मगर अब भी अमेरिका और रूस के बीच प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से जैसी खींचतान चलती रहती है, उसमें अलग अलग ध्रुवों के संतुलन कभी भी नया आकार ले सकते हैं विराम। भारत इन संकेतों के मद्देनज़र हमेशा सजग रहा है विराम। यही वजह है कि एक ओर इसने जहां अमेरिका के साथ कई मोर्चों पर अपने संबंधों को नया आयाम दिया है, तो दूसरी ओर रूस के साथ अपने पुराने और मजबूत रिश्तों पर भी आंच नहीं आने दी। पैरा दरअसल इस साल के आखिर में भारत और रूस के बीच सालाना शिखर सम्मेलन होने जा रहा है विराम। इस स्तर के आयोजन के लिए पूर्व तैयारी की ज़रूरत होती है, इसलिए दोनों विदेश मंत्रियों के बीच इस पहलू पर विशेष चर्चा हुई विराम। लेकिन परमाणु, अंतरिक्ष और रक्षा के क्षेत्र में भारत और रूस के बीच जैसी भागीदारी का लंबा इतिहास रहा है, नई परिस्थितियों में इस मसले पर भी विचार स्वाभाविक ही है विराम। इसके अलावा ऊर्जा के क्षेत्र में भारत और रूस के बीच बढ़ते सहयोग के साथ साथ क्षेत्रीय और वैश्विक मामलों पर भी ठोस बातचीत हुई विराम। खास तौर पर दुनिया अभी जिस तरह महामारी की चुनौती से जूझ रही है, उसमें कोविड नाइन्टीन रोधी टीके के बारे में चर्चा व्यक्त की ज़रूरत है विराम। इसके समानांतर लावरोव की यात्रा से पहले रूसी दूतावास के इस संदेश को ध्यान में रखने की ज़रूरत है कि शुभेच्छा, आम सहमति और समानता के सिद्धांतों पर आधारित सामूहिक कार्यों को रूस काफ़ी महत्व देता है और टकराव एवं गुट बनाने जैसे काम को खारिज करता है विराम। लेकिन पिछले कुछ समय से कूटनीतिक स्तर पर नए घटनाक्रम के बीच जिस तरह क्वाड का गठन हुआ और प्रकारांतर से इसके जवाब में रूस और चीन की पहल पर क्षेत्रीय सुरक्षा संवाद मंच का प्रस्ताव आया है, उसे कैसे देखा जाएगा विस्मयादिबोधक। ऐसे में भारत को संतुलन अपने पक्ष में साधने के लिए अतिरिक्त प्रयास करने होंगे स्टॉप। स्टूडेंट्स, जैसे ही आपने इसकी आउटलाइन बना ली है, प्लीज़ आप इसको एक बार हिंदी करके ज़रूर देखिए कि जो आपने आउटलाइन बनाई है वो आपको समझ में आया है या नहीं। Thank you.